नमस्कार स्टूडेंट, मैं rp singh, मेरे चैनल आरपीएस फिजिक्स क्लासेस में आपका स्वागत करता हूं। आज के सेशन में हम लेकर आए हैं oscillation lecture number first, class 11। अब oscillation में हम कौन-कौन से टॉपिक इस लेक्चर में कवर करेंगे। टॉपिक हमारा होगा periodic motion and periodic function. तो फर्स्ट टॉपिक होगा periodic motion, सेकंड टॉपिक होगा periodic function, थर्ड टॉपिक होगा oscillatory motion एंड और वाइब्रेशनल मोशन, और ये क्या है difference between oscillatory motion and vibrational motion. Difference देखा जाएगा, difference between periodic motion and oscillatory motion, ये हमारे टॉपिक होंगे। और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो होगा वो concept of SHM, simple harmonic motion. ये simple harmonic motion का कंसेप्ट होगा। आगे के लेक्चर में जेई लेवल या Neet लेवल के क्वेश्चन भी हम कराएंगे। तो आइए पहले हम आ, लेते हैं periodic motion. तो व्हाट इज periodic motion क्या होता है? विच टाइप ऑफ, ऐसे कहें कि ऐसा मोशन जो रेगुलर टाइम इंटरवल पर जो होता है अपने पाथ को रिपीट करता है, तो such type of motion is periodic motion. यानी रेगुलर इंटरवल पर, रेगुलर टाइम इंटरवल पर अपने पाथ को जब रिपीट करे तो ऐसे मोशन जो होते हैं वो हमारे कहलाते हैं periodic motion. A particles that repeats its motion along definite path after a regular interval of time. जो रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम है which is called time period, इसको बोला जाता है टाइम पीरियड। जैसे अर्थ है हमारी, वो सूर्य के चारों ओर परिक्रमा या कहें कि रोटेट करती है, तो motion of earth around the sun is periodic motion. जो क्लॉक होती है उसके जो आ, क्या कहें कि क्लॉक्स की जो सुई होती है, नीडल्स होते हैं, जैसे मिनट है या कहें सेकंड का है या आवर का है, ये भी periodic motion करते हैं क्योंकि एक रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम के बाद अपने पाथ को बार-बार रिपीट कर रहे हैं, तो such type of motion is periodic motion. ऐसे मोशन हमारे कहलाते हैं periodic motion. Regular interval of time is called time period, इसको बोला जाता है टाइम पीरियड। अब एग्जांपल्स हम देखें तो एग्जांपल्स है कंसीडर एन इंसेक्ट।
Is try to climb a vertical wall, it reaches some height and fall back again. यानी एक इंसेक्ट है, कीड़ा है और किसी वाल पर चढ़ रहा है, और जब वाल पर चढ़ रहा है तो सम हाइट पर जाने के बाद फिर ड्रॉप कर जा रहा है, फिर अगेन चढ़ रहा है, फिर ड्रॉप कर रहा है। इस तरह से कीड़ा जो होता है ट्राई कर रहा है आ, वाल पर क्लीम करने के लिए, चढ़ने के लिए। तो अगर हम इसको ग्राफ के रूप में रिप्रेजेंट करें, प्रदर्शित करें, तो ग्राफ कुछ इस तरह से होगा हमारा यहाँ पे कि एक्स एक्सिस को हम टाइम एक्सिस मान लेते हैं और जो वाई एक्सिस है वो हाइट सपोज कर लेते हैं कि वो हाइट है। अब जब ग्राफ हम बनाएंगे तो वो चढ़ा, फिर क्या हुआ, बैक हुआ, तो ये एक्स टी है और इसको हम टाइम मान लेते हैं। अब यहाँ से चढ़ रहा है, फिर ड्रॉप हो रहा है, फिर चढ़ रहा है, फिर गिर रहा है, फिर चढ़ रहा है, फिर गिर रहा है। तो ये मोशन जो होगा वो होगा periodic motion. और periodic motion यानी एक वन टाइम जो होता है अटेम्प्ट कर रहा है, चढ़ रहा है और चढ़ने के बाद फिर ड्रॉप आउट हो रहा है, तो वो कहलाता है टाइम पीरियड। क्योंकि एक इंटरवल जो रेगुलर टाइम ऑफ इंटरवल है, दिस इज कॉल्ड कहते हैं टाइम पीरियड। जैसे इसमें ये हमारा टाइम पीरियड है, क्योंकि इसमें आ, जो इंसेक्ट है वो यहाँ तक क्लिम्ब किया वॉल पर, सम हाइट सपोज कर लें कि ये हमारा हाइट है, इस हाइट पर उसने क्लिम्ब किया, फिर ड्रॉप कर गया, गिर गया। तो यहाँ से अटेम्प्ट किया, यहाँ तक हाइट तक गया, फिर ड्रॉप कर गया, फिर अपने पोजीशन पर आ गया। तो ये कहलाता है टाइम पीरियड। अब अगेन फिर उसने प्रयास किया, फिर उसी हाइट तक गया, फिर ड्रॉप हो गया, फिर अगेन प्रयास किया, अटेम्प्ट किया, फिर उस फिर वो ड्रॉप कर रहा है। तो such type of motion is periodic motion. ये एनसीईआरटी का ही एग्जांपल्स था। आगे हम देते हैं फिर इसी तरह से if child climbs up a step and come down and repeat the process. एक चाइल्ड है और किसी लेडर यानी सीढ़ी को चढ़ने का प्रयास करता है और फिर कम डाउन नीचे आता है और ये प्रोसेस बार बार रिपीट कर रहा है, तो ये भी जो मोशन होगा वो periodic motion होगा। यहाँ पे हम ले लेते हैं। फिर एक हमारा टाइम एक्सिस होगा जिसे एक्स एक्सिस, और जो वाई एक्सिस होगा उसको हम हाइट से रिप्रेजेंट करेंगे। तो अब ये एक्स टी है और यहाँ पे हमने टाइम ले लिया, तो अब ये टाइम है। अब जो चाइल्ड्स है वो मान लेते हैं कि कुछ देर खड़ा रहा, सपोज कर रहा है ये टाइम एक्सिस पर, और कुछ देर खड़ा होने के बाद से फिर वो लेडर पर चढ़ता, लेडर पर चढ़ने के बाद कुछ समय तक वहां रुका और फिर जो होता है और उसके बाद फिर वापस आ गया। तो यहाँ से इतनी डिस्टेंस, वो इतना डिस्टेंस तो वो रुका था, इतने समय तक वो रुका रहा, फिर यहाँ से चढ़ा, चढ़ने के बाद कुछ समय लेडर पर, ये हमारा ये टाइम है, आ, मान लेते हैं कि इतने समय तक वो जो होता है इस पर रुका रहा, फिर वो रिटर्न आया अगेन, फिर कुछ देर यहाँ नीचे रुकने के बाद से फिर से वो आ, क्या करता है कि क्लिम करता है, और क्लिम करने के बाद से फिर कुछ देर तक टॉप पर पहुंचने पर रुकता है और फिर रिटर्न बैक आता है। तो ये प्रोसेस कंटिन्यूअस रिपीट कर रहा है, तो such type of motion is periodic motion. ये हमारा periodic motion कहलाएगा। ये भी एक एनसीईआरटी का ही एग्जांपल्स था। आ, अब आते हैं, ये जो होगा वो कहलाएगा टाइम पीरियड, क्योंकि स्टार्ट यहाँ से किया था ओरिजिन से, कुछ देर रुकने के बाद वो चढ़ा, फिर कुछ देर टॉप पर रुका रहा, फिर ड्रॉप किया, तो यहाँ पे आया, तो ये कहलाएगा टाइम पीरियड। यही प्रोसेस फिर वो यहाँ से इतने देर तक रुका रहा, फिर चढ़ा, फिर कुछ देर वहां टॉप पर रुका और फिर रिटर्न हुआ। ये प्रोसेस बार बार रिपीट कर रहा है, तो such type of motion is called periodic motion. ऐसे मोशन हमारे periodic motion कहलाते हैं। The bouncing of ball, bouncing of ball, एक बॉल ले लीजिए ऐसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर, खाली आदमी तो ऐसे ही करता है, तो ऐसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे हम लोग करते रहें, ड्रॉप करते रहें। तो ड्रॉप करेंगे तो ये भी एक तरह का मोशन जो होगा वो होगा periodic motion. यहाँ पे हमने बॉल लिया, ऊपर नीचे ऊपर नीचे इसको ड्रॉप कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे जो आ, इसका पाथ होगा वो कुछ पैराबोला टाइप का होगा। तो यहाँ पे हम आते हैं, आ, अगर इसका हम ग्राफ बनाएं तो कुछ इस तरह से हमको ग्राफ मिलेगा। एक्स टी है हमारा और ये टाइम है। तो अब इसका ग्राफ हम इस तरह से ड्रा करेंगे, ये हमारा ग्राफ होगा और ये पैराबोला टाइप का होगा। तो अब जो होता है बॉल जब हमारी ऊपर डाउन हो रही है, डाउन के तरफ, तो जो हमारे इक्वेशन होते हैं वो क्या थे, आ, y इक्वल टू, या ऐसे कहें कि s equal to U T plus half A T square. तो यहाँ पे तो कौन सा है, acceleration ड्यू टू ग्रेविटी है, तो acceleration तो हम g लिख रहे हैं, डाउन हो रहा है तो g को हम पॉजिटिव लेते हैं, तो उस कंडीशन में हमारा जो इक्वेशन है, और ये होगा टाइम पीरियड एक आ, रिपीट करने के पहले।
H equal to U T plus half G T square, ये जो मिला हमको वो कहें कि यहाँ पे for downward motion, downward motion के लिए, और जो पैराबोला का इक्वेशन होता है वो फॉर्मेट होता है, ये कह दें y equal to four a x square, तो ये तो कांस्टेंट होता है। यहाँ पे भी यू टी ये और ये देखें तो टाइम के रिस्पेक्ट से ये क्या है टी स्क्वायर, जैसे एक्स स्क्वायर का फॉर्मेट है उसी तरह से यहाँ पे टी स्क्वायर का फॉर्मेट हमको आ, दिख रहा है। अगेन आते हैं हम लोग यहाँ पे ले लेते हैं, तो ये हमारा था। अब ले लेते हैं h equal to U T minus half G T square, ये जो मोशन होगा वो कहलाएगा कौन सा मोशन होगा, ये हमारा होगा फॉर अपवर्ड मोशन के लिए। ये अपवर्ड जब जाएगा तो जी को हम लोग निगेटिव टेक, टेक करते हैं, तो अपवर्ड मोशन में ये निगेटिव होगा। तो दोनों ही सिचुएशन में जो एच है और टी है वो पैराबोला का फॉर्म बनेगा। आ, ये था हमारा आ, कहें तो ये periodic motion के एग्जाम्पल्स थे। अब आते हैं हम लोग यहाँ पे periodic motion के एग्जाम्पल्स थे। Thus a motion that repeat itself at regular interval of time is called periodic motion. इसी को हम लोग बोलते हैं periodic motion. The motion of earth is periodic motion. जो motion of earth around the sun वो periodic motion है। The motion of moon is periodic motion. The motion of hand of a clock is periodic motion. ये सब के सब periodic motion के एग्जाम्पल्स हैं। तो ये हमारे periodic motion के example. In periodic motion, periodic motion में होता क्या है, पहले चीज तो ऑब्जेक्ट, जो ऑब्जेक्ट है वो अपनी वेलोसिटी को चेंज कर रहा है और वेलोसिटी चेंजिंग हो रही है मीन्स इस पर फोर्स एक्ट कर रहा है, कोई फोर्स एक्ट कर रहा है तो object is changing its velocity, velocity change कर रहा है तो इसका मतलब है कि force acting on the object, force acting कर रहा है और ये फोर्स जो होता है अपोज करता है मोशन का। ये फोर्स जो होता है वो मोशन का अपोज करता है और उसे पार्टिकल को या ऑब्जेक्ट को मीन पोजीशन पर लाने का अटेम्प्ट करता है, लाना चाहता है। तो मीन पोजीशन, अब इसमें मीन पोजीशन होगा। और दूसरी बात कि when the body in mean position net force is zero. अब यहाँ पे ऐसे देख लें कि ये periodic motion था, अब यहाँ पे अगर हम मीन पोजीशन ले लें तो ये जो होगा फोर्स, नेट फोर्स, यहाँ पे जो फोर्स होता वो होता है जीरो।
This position is called the equilibrium position. इस पोजीशन को इक्विलिब्रियम पोजीशन कहा जाता है। periodic function, अब हम लोग लेंगे periodic function क्या होता है। Periodic function, periodic motion से a function returning to the same value at regular interval of time, यानी ऐसा फंक्शन जो सेम वैल्यू फाइंड कर लेता है regular interval of time. Regular interval of time के पश्चात हमको वही रिजल्ट मिलता है। अब यहाँ पे हम इसको मैथमेटिकली इस तरह से लिख सकते हैं, f of t equal to f of t plus t, यानी आफ्टर टाइम टी के बाद ये जो फंक्शन होता है पुनः जो होता है उसी पोजीशन को आ, पोजीशन पर आ जाता है। तो ऐसे फंक्शन जो हमारे कहलाते हैं, जैसे यहाँ पे टी जो होगा पीरियड ऑफ एफ टी, जो फंक्शन है periodic function उसका पीरियड कहलाता है। If n is any integer, अगर n कोई इंटीजर है तो इसी को हम f t equal to f t plus n t लिखेंगे और यहां से हम कहते हैं two t comma three t comma four t that ये आर आल्सो ये are also period of f t, यानी यहाँ पे टू ले लें, थ्री ले लें, फोर ले लें, हर कंडीशन में हमको एफ टी ही मिलेगा। अब यहाँ पे एक एग्जाम्पल है, जैसे साइन है, कोसाइन है, टाइन है, काट है, सेक है, यानी जितने भी हमारे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन या ट्रिगो फंक्शन होते हैं वो सबके सब periodic function होते हैं। After some after regular interval of time वो जो होते हैं अपने पाथ को बार बार रिपीट करते हैं। तो एग्जाम्पल्स ले लिया हमने और ये एग्जाम्पल्स हमारा होगा sine t and cos t are the periodic function having period two pi. यानी हम ये कहें कि ये सपोज करें कि y इक्वल टू साइन और हमारे पास थीटा है और इसी को हम ऐसे भी लिखते हैं थीटा प्लस टू पाई, ये भी वही चीज मिलेगा क्योंकि ये अगर हम क्वाड्रेंट में जाएं तो आफ्टर स्कूल टू कॉलेज यानी 360 यानी टू पाई के बाद से फिर से हम किस में आ गए फर्स्ट क्वाड्रेंट में। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में ऑल पॉजिटिव होते हैं और ये पाई है, ये पाई बाई टू होता है और ये थ्री पाई बाई टू होता है, यानी पाई और टू पाई के साथ जो फंक्शन होता है वो चेंज भी नहीं होता है, यानी साइन है तो साइन ही रहेगा, कास है तो कास ही रहेगा। सिमिलरली अगर हम ये बात कहें y इक्वल टू कास है, कास थीटा, तो इसी को हम लिख सकते हैं cos theta plus two pi. तो टू पाई इसका पीरियड है। अगर ग्राफ हम ड्रा करते हैं तो ग्राफ इस तरह से, ये हमारा टाइम हुआ, अब ये साइन फंक्शन जो होता है ऐसे निकलेगा आपका। अब ये जो हुआ यहाँ पे पाई बाई टू और ये जो होगा पाई, फिर यहाँ पे होगा थ्री पाई बाई टू और ये जो हुआ हमारा टू पाई हुआ। अगेन ये फंक्शन जो होता है फिर उसी पाथ को फिर रिपीट करने लगा, तो ये जो होगा वो कहलाएगा हमारा साइन फंक्शन हो, साइन है या कोसाइन है, ये सब के सब periodic function होते हैं। तो अब ले लेते हैं हम लोग, यहाँ पे साइन है तो साइन थीटा। अब देखें यहाँ से आ, ये अपने पाथ को पाई पाई है टू पाई पर, अब अगेन अगर हम शुरुआत करेंगे तो फिर हमारा पाथ ऐसे ही बनेगा, तो ये रिपीट होता रहेगा, यानी टू पाई इंटरवल के बाद ये जो होती है साइन जो होता है वो अपने पाथ को अगेन फिर रिपीट करने लगता है, तो ये कहलाएगा हमारा periodic function. और इसका पीरियड जो हुआ वो हुआ टू पाई। अगेन हम आते हैं कोसाइन का लेते हैं, तो कोसाइन में फिर यहाँ से आ, शुरू होता है कोसाइन का, और ये कोसाइन का हम ले लेते हैं, आ, ये कोसाइन फंक्शन है, आ, ये कोसाइन फंक्शन है, और कोसाइन फंक्शन देखें यहाँ से शुरू हुआ और पाई बाई टू, फिर पाई, और यहाँ पे टू पाई पर ये अगेन ये आ गया। आगे हम चलेंगे तो फिर अगेन ये ऐसे रिपीट करता चलेगा, यानी आगे ये हमारा फंक्शन जो होता है वो रिपीट करता चले जाएगा। और ये यहाँ से यहाँ तक ये एक पीरियड कहलाया टू पाई तक, टू पाई के बाद फिर से ये रिपीट किया, आप यहाँ पे आ जाएगा फोर पाई, तो ये रिपीट करता रहेगा। तो ये हमारे कहलाते हैं periodic function. अब periodic function में sine t equal to sine t plus two pi, again cos t equal to cos t plus two pi. अब हम कुछ ये ले कि एफ टी इक्वल टू अगर मान लेते हैं कि एफ टी जो हमारा periodic function sine omega t, तो मीन्स टी इक्वल टू है तो टी प्लस टी पर भी इसकी वैल्यू सेम होगी, तो हम टी प्लस टी, तो F t t plus t ले साइन ओमेगा टी और प्लस टी। अब इसको हम अंदर के तरफ ले चलें, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करें तो हमको मिलेगा F t plus t sine omega t plus omega t. अगर इस रिलेशन से अगर हम इसका कंपेयर करें, क्योंकि ये तो एफ टी के इक्वल होगा, ये एफ टी के बराबर ही होगा। अब इस रिलेशन से ये टू पाई और ये ओमेगा टी हमारे इक्वल होंगे, तो हम इनको अब इक्वल रखें तो ओमेगा टी इक्वल टू हमारा मिला टू पाई। अब यहाँ से अगर टी टाइम पीरियड को कैलकुलेट करें तो t equal to two pi upon omega, where omega is the angular frequency.
एंगुलर फ्रीक्वेंसी होती है। आगे चलकर हम और भी इसको क्लियर करेंगे। आ, अभी ये समझे कि ये एंगुलर फ्रीक्वेंसी है। तो ये था हमारा। अब F T equal to A sine omega t plus B cos omega t. अगर ये हमारा आ, कोई फंक्शन है तो हमको ये देखना है कि क्या ये periodic function है कि नहीं। तो देखें कि अगर ऐसा है, आपको चेक करना है, यानी ये कहें कि अगर पीरियाडिक, दो periodic function है तो उनका सम भी और उनका डिफरेंस भी periodic function होता है, periodic function होता है। अब यहाँ से अगर इसको चेक करना है कि periodic function है कि नहीं, तो पहला काम हम करेंगे कि जो साइन का कोफिशिएंट है और इसका कोफिशिएंट है, इन कोफिशिएंटों का रूट के अंदर स्क्वायर को हम मल्टीप्लाई करेंगे और यही चीज हम डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पे हमने क्या किया कि ये ले लिया ए, यहाँ पे ये है और यहाँ पे ए स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर को हमने मल्टीप्लाई कर दिया। आ, ये सॉरी थोड़ा सा ये देख लेते हैं। हाँ देखें कि इसको हमको मल्टीप्लाई भी करना और डिवाइड भी करना है, तो हम क्या करते हैं, इसको A square plus B square multiply किया। अब यहाँ पे हम बैलेंस करने के लिए यहाँ पे A square plus B square को डिवाइड कर दिए और ये हो गया sine omega t again B upon under root A square plus B square और यहाँ से हमने ले लिया कास ओमेगा टी। ये इक्वेशन वही है, सिर्फ इसको लिखा गया दूसरे रूप में। अब इतने को हम समथिंग कुछ मान लेते हैं और इसको कुछ समथिंग मान लेते हैं। अब मान लें कि हमारा a upon under root A square plus B square equal to है कास फाई और b upon under root A square plus B square equal to है आ, यहाँ पे आ, इसको मान लेते हैं साइन, ये हो गया। अब यहाँ पे पुट करते हैं तो देखें ये हमको मिल गया A square plus B square और ये हो गया A upon under root A square plus B square को हमने मान लिया कास फाई। तो साइन ओमेगा टी को हम पहले लिख लेते हैं और अगेन लिख लेते हैं कास फाई। फिर B upon under root A square plus B square है तो यहाँ से हमने इसको माना है साइन फाई, तो पहले कास को लिखते हैं और ये लिख लिया cos omega t into sine phi. अब एक रिलेशन मिला sine A cos B plus cos A sine B. अब इसको हम क्या करते हैं, इसको ऐसे लिख लेते हैं A square plus B square और यहाँ से लिख सकते हैं साइन ओमेगा टी और प्लस हो गया फाई।
ये होता है साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला। अब यहाँ से कि फाई की वैल्यू है कितनी, तो ऐसे ले लें हम और ये ले लेते हैं, यहाँ मान लिया हमने फाई। अब sine phi upon cos phi, तो साइन फाई अपॉन इसको अगर डिवाइड करते हैं हम आ, तो बी अपॉन ए आएगा और बी ये होगा, ये इसको लिख लें तो ये होगा A square plus B square. यानी देखें कि जो सम था उसको हमने किस रूप में लिख लिया, आ, इस रूप में लिख लिया एक सिंगल फंक्शन के रूप में। यानी अगर कोई दो फंक्शन है, दो या मोर देन टू फंक्शन है और अलग अलग periodic function है, तो उनका सम भी और उनका डिफरेंस भी periodic function होता है। ये बात फोरियर कहें कि फ्रांसीसी मैथमेटिशियन थे फोरियर, उनको ये बात समझ में आई और इसी बात को उन्होंने आ, क्या कहते हैं कि फोरियर थियरम या फोरियर सीरीज के रूप में दिया। हम शार्ट में उस सीरीज को लिखेंगे। अब एक क्वेश्चन हम और यहाँ पे ले लें शार्ट में, और ये मान लेते हैं कि हमारे पास अब ए और बी ना हो, ऐसे हो साइन ओमेगा टी और प्लस हो कास ओमेगा टी। अब इसको चेक करना है कि ये periodic function है कि नहीं, तो हम क्या करें, साइन ओमेगा टी का कोफिशिएंट वन, कास ओमेगा टी का कोफिशिएंट वन, तो हम क्या करें कि यहाँ पे इसका वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, रूट टू को हम मल्टीप्लाई भी करते हैं और रूट टू को डिवाइड भी करते हैं, तो रूट टू को मल्टीप्लाई कर दिया, one upon root T root two sine omega t plus one upon root two और ये हो गया कास ओमेगा टी। अब ये देखें कि one upon root two sine में, साइन या कोसाइन दोनों कंडीशनों में 45 डिग्री का होता है और 45 डिग्री को जब रेडियन में चेंज करते हैं तो पाई बाई फोर। अब यहाँ साइन है तो इसको हम कास लिख लेते हैं, यहाँ कास है तो इसको हम साइन लिख लेते हैं, तो यहाँ पे रूट टू हो गया और इसको हम लिखेंगे साइन ओमेगा टी को पहले हमने लिख दिया और वन अपॉन रूट टू का मतलब हो गया कास पाई बाई फोर और plus one upon root two cos, पहले हम लिख लेते हैं कास ओमेगा टी और वन अपॉन रूट टू को हम लिख लेते हैं साइन पाई बाई फोर। तो फिर again sine A cos B plus cos A sine B कितना हो जाएगा हमारा रूट टू और ये हो गया साइन ओमेगा टी और प्लस पाई बाई फोर, यानी ये periodic function है।
अब इसको अगर हम दूसरे रूप में भी लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। अब ये हमारा periodic function हो गया। आगे हम देखते हैं कि हमको क्या देखना है। फोरियर सीरीज हमने बताया कि अगर दो या दो से अधिक more than two periodic function है तो उनका सम भी उनका डिफरेंस भी periodic function होता है। और ये फ्रांसीसी मैथमेटिशियन फोरियर को समझ में आई और उन्होंने एक फोरियर थियरम बनाया जिसको फोरियर सीरीज भी बोलते हैं, फोरियर थियरम भी कहते हैं। Uh, any periodic function can be expressed as a superposition of sine and cosine function of different time periods with suitable constant. With suitable constants लेकर हम इसको आ, लिख सकते हैं, जैसे y equal to f t equal to a zero summation n equal to one to infinity a n cos n omega t plus b n sin n omega t। ये जहाँ पे ए जीरो कांस्टेंट है और ए जीरो की जो वैल्यू होती है वो वन अपॉन टी जीरो से टी वाई और डी टी ये होता है, यानी पूरे पीरियड में एवरेज वैल्यू होती है। जैसे कि अभी हम लोगों ने y equal to या f t equal to a sine omega t plus b cos omega t को लिखा था, ये बात फोरियर ने अपने सीरीज में लिखा। जब आप हायर एजुकेशन में जाएंगे, जैसे बीएससी है, तो उसमें फोरियर सीरीज या फोरियर थ्योरम को डिटेल में पढ़ा जाता है। बस हमने यहाँ पे शॉर्ट में लिया क्योंकि एनसीईआरटी ने भी मेंशन कर रखा है, तो शॉर्ट में आपको फोरियर सीरीज के बारे में बताया। अब आते हैं हम लोग oscillation, oscillatory या vibratory motion. तो oscillatory motion क्या होता है और vibratory motion क्या होता है। पहली चीज तो ये हो गया कि ऑसिलेटर, oscillation जो होता है आ, अपने आप, ये नहीं कि अपने आप ही स्टार्ट होगा, उसको स्टार्ट करने के लिए फोर्स लगाना। Oscillatory motion में हमको oscillation स्टार्ट करने के लिए, oscillation कराने के लिए फोर्स लगाना पड़ेगा। और अगर कोई कहें कि डिसिपेटिव फोर्स ना हो, यानी अपोज ना कर रहा हो, तो तो वाइब्रेशन होगा, कंटिन्यूअस होता रहेगा, oscillation होता रहेगा। लेकिन अगर कहें कि कोई बायंसी है, एयर है, डिसिपेटिव फोर्स है, तो उस कंडीशन में oscillation स्टॉप कर जाता है, तब ये हमारा डैम्प्ड oscillation कहलाता है। जैसे मान ले कि हमने oscillation कराया और oscillation का ग्राफ कुछ हमको इस तरह से मिल रहा है, ये ग्राफ मिल रहा है।
तो यहाँ पे जो एम्पलीट्यूड है वो सबके लिए सेम है, लेकिन अगर कोई बायंसी फोर्स, आ, अपीयर हो रही है तो एम्पलीट्यूड ग्रेजुअली डाई करने लगता है, एम्पलीट्यूड डाई करेगा, oscillation फाइनली स्टॉप कर जाएगा। तो such type of motion is damped oscillation, इसको डैम्प्ड oscillation कहते हैं। तो यहाँ पे जो oscillatory motion है वो हम ये सपोज कर चल, कर चल रहे हैं कि कोई बायंसी या डिसिपेटिव फोर्स, आ, उपस्थित नहीं है। अब यहाँ पे कहें कि oscillation स्टार्ट करने के लिए हमको फोर्स लगाना पड़ेगा। फोर्स लगाने के जैसे हम फोर्स लगाते हैं तो एक रिस्ट, रेस्टोरिंग फोर्स एक्ट करने लगता और जो हमारी बॉडी होती है उसको मीन पोजीशन पर लाने का, आ, प्रयास करता है, अटेम्प्ट करता है। तो oscillation स्टार्ट करने के लिए हमने, आ, वर्क किया और वो वर्क जो होता है सिस्टम में किस रूप में, सिस्टम में जो होता है, अ, एनर्जी के रूप में स्टोर हो जाता है। अगर कोई डिसिपेटिव फोर्स नहीं है तो टोटल मैकेनिकल एनर्जी जो होगी वो कंजर्व होती है। इसी बात को हम लोग आते हैं कि the periodic motion of a body which is to and fro in nature about mean position known as oscillatory motion. यानी ऐसा ये periodic motion तो होता है, लेकिन ये to and fro, to and fro किसके, मीन पोजीशन, एक मीन पोजीशन होता है उसके, आ, इधर से उधर, जैसे पेंडुलम, पेंडुलम है उसका जो मोशन होता है सिंपल पेंडुलम, उसका जो मोशन होता है टू एंड फ्रो टाइप का होता है। टू एंड फ्रो, आ, मोशन जो होता है, टाइप का मोशन होते हैं वो oscillatory motion कहलाते हैं या vibratory motion कहलाते हैं। आ, यहाँ पे एक ले लेते हैं और यहाँ पे हमारे पास एक ऑब्जेक्ट है और ये ऑब्जेक्ट मान लेते हैं कि वो पॉइंट पर है। अब ये जो ऑब्जेक्ट है इसको हम इस तरफ डिस्प्लेस करें तो डिस्प्लेस करेंगे तो क्या होगा कि एक रेस्टोरिंग फोर्स एक्ट करेगा और इस ऑब्जेक्ट को मीन पोजीशन पर लाने का, अ, प्रयास करेगा, अटेम्प्ट करेगा। अब यहाँ पे इस पॉइंट पर मैक्सिमम displacement तक ले जाए, यानी इसको बोला जाएगा एक्सट्रीम पॉइंट, ये पोजीशन ये भी एक्सट्रीम पोजीशन कहलाएगा और ये जो होता है वो कहलाता है मीन पोजीशन, इसको बोला जाता है मीन पोजीशन। अब एफ नेट, नेट फोर्स जो होता है मीन पोजीशन पर जीरो होता है, आ, मीन पोजीशन पर कोई, और ये जो होता है स्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन कहलाता है। जैसे स्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन का मतलब है कि अगर हम आप क्या करें कि कोई बाउल ले और उसके पेंदी में, बॉटम में एक गेंद रख दें और गेंद को हम ऐसे डिस्प्लेस कर दें, हल्का सा डिस्प्लेस कर दें, तो वो गेंद क्या होगी, कुछ ऑसिलेस oscillation करेगी। oscillation करने के बाद फाइनली वहीं पे स्टॉप कर जाएगी। यानी गेंद वो अपने पोजीशन को नहीं छोड़ेगी। हम भले ही फोर्स लगाकर उसको इधर से उधर करेंगे, फिर वो अपने पर, ये कहलाता है स्टेबल इक्विलिब्रियम, हमारा स्टेबल इक्विलिब्रियम कहलाता है। अब देखें कि दोनों में हमने अंतर यहाँ पे करना है। पहली चीज तो ये कि हमने देखा oscillatory motion या वाइब्रेशनल मोशन। तो अगर फ्रीक्वेंसी स्मॉल है तो वो oscillation कहलाता है। अगर फ्रीक्वेंसी स्मॉल है तो उसको हम लोग oscillation कहते हैं। जैसे ए, कोई ब्रांच है ट्री का, वो ऑसिलेट, वो क्या करे कि हल्का सा हवा चले और उसे ऑसिलेट कर रहा है, तो वो oscillation होगा। आ, अगर फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा है, हाई है, तो वो वाइब्रेशनल मोशन, जैसे गिटार आपने ऐसे बजाया टुन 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 टुन, तो गिटार जब बजा रहे हैं तो वो फ्रीक्वेंसी हाई होती है। तार को हमने ऐसे ताना छोड़ा, ताना और छोड़ा, तो वो कहलाएगा। वहां पे जब फ्रीक्वेंसी हाई होती है तो वो वाइब्रेशनल होता है, और ये हमारा जब फ्रीक्वेंसी स्मॉल होती है तो वो oscillation कहलाता है। आ, दोनों में डिफरेंस ये है, basic difference. Every oscillatory motion is periodic, but every periodic motion is not oscillatory motion. यानी जितने भी oscillatory motion होते हैं वो पीरियाडिक होते हैं, but every periodic motion is not oscillatory. जैसे कि अर्थ के चारों ओर, सॉरी, सन के चारों ओर अर्थ रोटेट करा कर दिया तो वो periodic motion है, बट oscillatory motion नहीं है, क्योंकि ये टू एंड फ्रो टाइप का मोशन नहीं है। टू एंड फ्रो टाइप का जब मोशन होगा तो वो कहलाएगा हमारा oscillatory motion. यानी एक मीन पोजीशन हो और मीन पोजीशन के इधर से उधर ऐसे जब कंपन होता है, जैसे स्विंग झूला है, तो वो हमारा oscillatory motion होगा। आ, लेकिन टू एंड फ्रो टाइप तो ये कहें कि every oscillatory motion is periodic, but every periodic motion is not oscillatory. Oscillatory नहीं होता। अब जो oscillatory motion होते हैं उस पर हम लोगों ने देखा कि एक रेस्टोरिंग टाइप का फोर्स होता है, और रेस्टोरिंग टाइप का फोर्स, और ये फोर्स जो होता है ऑब्जेक्ट को या बॉडी को मीन पोजीशन पर एटम करता है, try to try to attain मीन पोजीशन, मीन पोजीशन पर bring to mean position, mean position पर लाने का प्रयास करता है, कम करता है। और ये फोर्स होता है F equal to minus K X power N, where X is displacement measured from mean position. Displacement है और इसको मीन पोजीशन से ही मेजर्ड किया जाता है। जैसे ये हमने ले लिया आ, ये यहाँ पे, और ये मीन पोजीशन ले लिया, और ये हम लोगों ने देखा कि एक्सट्रीम है, ये भी हमारा एक्सट्रीम है, तो ये एक्सट्रीम पोजीशन है और ये जो होता है मीन पोजीशन यहाँ पे वो पर। अब आ, यहाँ पे कहें कि ये जो फोर्स है वो रेस्टोरिंग टाइप का होता है। जब यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट हो, सपोज करें यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट है, इसको हमने इधर डिस्प्लेस्ड किया, तो अब ये वाला हम ले सकते हैं, जैसे स्प्रिंग, स्प्रिंग है और यहाँ पे हमने ब्लॉक अटैच कर दिया, और इस स्प्रिंग को जब हम इस तरफ ले चलेंगे तो इस तरफ ले चलेंगे तो स्प्रिंग ट्राई यहाँ पे एक जो होता है रेस्टोरिंग टाइप का फोर्स एक्ट करेगा और इस ब्लॉक को कहाँ लाने का प्रयास करेगा, मीन पोजीशन पर लाने का प्रयास करेगा। तो ये फोर्स जो होता है, अब फोर्स में अगर यन हमारा, यन हमारा कह लें कि ऑड है, यहाँ पे कि इवन है, जीरो टू फोर इवन है, तो उस कंडीशन में displacement हमारा अगर पॉजिटिव हो या निगेटिव हो, बोथ कंडीशन में जो फोर्स होगा हमारा x equal to plus minus, यानी जब displacement हमारा पॉजिटिव हो या निगेटिव हो, उस कंडीशन में जो फोर्स होगा, the force is always directed along negative x axis, that is body can not perform oscillatory motion, यानी टू uh, कह लें कि टू एंड फ्रो टाइप का नहीं। जैसे मान लेते हैं कि हमने ले लिया x equal to two, x equal to two और पॉजिटिव लिया, तो अब जो फोर्स हुआ हमारा माइनस के और x पावर, अब यहीं पे अगर मान लें कि displacement हमारा माइनस टू है, तो F equal to minus K और माइनस एक्स पर टू, अगेन हमको जो मिला के एक्स स्क्वायर, यानी हर कंडीशन में अगर हमारा इवन हो गया एन, तो अब जो फोर्स होगा, देखें कि ये जो फोर्स होगा वो रेस्टोरिंग फोर्स वो ऑलवेज निगेटिव डायरेक्शन में होगा, एक ही डायरेक्शन में होगा।
तो वो अगर हम ऑब्जेक्ट को इस तरफ लाएंगे, इस तरफ लाएंगे तो फोर्स भी हमारा इसी तरफ, तो जो मीन पोजीशन पर लाने की बात हो रही है वो नहीं होगी, मीन पोजीशन पर आएगा नहीं, तो टू एंड फ्रो टाइप का मोशन नहीं होगा इस कंडीशन में। तो अब कहेंगे कि body can not perform oscillatory motion. Oscillatory motion के लिए एन को क्या होना चाहिए, आड इन आड होना चाहिए। अगर आड है तो उस कंडीशन में आ, जो मोशन होगा वो oscillatory motion होगा, इवन पर oscillatory motion नहीं होगा। अब आते हैं हम लोग आ, simple harmonic motion SHM. SHM is a special type of oscillatory motion. Oscillatory motion का ही आ, कह ले तो एग्जांपल्स है। आ, ये simplest form of oscillatory motion, simplest form होता है। अब यहाँ पे जो फोर्स होता है कि जो हम लोगों ने oscillatory motion में रखा था, तो simple harmonic motion में एन की जो वैल्यू होती है वन होगी, तो फोर्स जो हमको मिलेगा F equal to minus K X power N. अब सिंपल हार्मोनिक, ये तो हम लोगों ने देख लिया एक simplest form of oscillatory motion, यानी एन जो आ, है उसके उसकी वैल्यू क्या होनी चाहिए SHM के लिए वन होनी चाहिए, यानी जो फोर्स होगा वो किस टाइप का होगा, रेस्टोरिंग फोर्स है, F equal to minus K X, ये F equal to minus K X हो। और यहाँ पे अगर कहें तो कुछ आथर ये भी लिखते हैं कि इसे SHM इसलिए कहते हैं क्योंकि जो एन की वैल्यू वन लेने से मैथ जो होती है वो सिंपल हो जाती है। अगर एन की वैल्यू हम आ, एक से अधिक लें, दो लें, तीन लें, तो उस कंडीशन में जो मैथ होगी वो कॉम्प्लेक्स होगी, आ, जटिल होगी, इस तब उसे simple harmonic motion नहीं कहा जाएगा। जब एन की वैल्यू वन हो जाए तो उसे बोलेंगे simple harmonic motion. अब यहाँ पे restoring force is proportional to the displacement from mean position and always directed towards the mean position. यानी जो फोर्स होता है वो हमेशा मीन पोजीशन, ये रेस्टोरिंग टाइप का होता है, यानी हम ऑब्जेक्ट को डिस्प्लेस कर दें, जैसे यहाँ से हमने ले लिया और ये मीन पोजीशन, अब यहाँ से हमारे पास कोई ऑब्जेक्ट है और इसको हम इधर डिस्प्लेस करेंगे, यानी displacement हमारा पॉजिटिव होगा, तो फोर्स जो होता है इस डायरेक्शन में होगा निगेटिव। अगर displacement इसको हम इस तरफ डिस्प्ले निगेटिव डायरेक्शन में कर देते हैं तो फोर्स भी क्या होगा, अपोजिट डायरेक्शन में। यानी फोर्स जो होता है वो ऑलवेज क्या होता है, directed toward the mean position, यानी ऑब्जेक्ट को हमेशा ये रेस्टोरिंग टाइप का होता है, ऑब्जेक्ट को मीन पोजीशन पर लाने का ट्राई करता है। तो ये हमारा अब आते हैं हम लोग, दो तरह के होते हैं SHM, एक लीनियर SHM होता है और दूसरा जो होता है हमारा वो एंगुलर SHM होता है। आ, अभी हम लोग फिलहाल लीनियर SHM को देखते हैं। आ, यहाँ पे in linear SHM, linear SHM में क्या होगा, force F equal to minus K X, जो फोर्स होगा हमारा, और के पॉजिटिव कांस्टेंट होता है, इसको बोला जाता है force constant directed towards mean position. जो फोर्स होगा वो हमेशा मीन पोजीशन की ओर होगा। अब ये अब जैसे यहाँ पे स्प्रिंग मास सिस्टम हमने लिया, अब ये एक्स एक्सिस ले लिया, वाई एक्सिस, अब ये जो है एक्स इक्वल टू जीरो, ये मीन पोजीशन है। अब इस ब्लॉक को, इस ब्लॉक को हमने फोर्स लगाया और इस पोजीशन पर ला दिए, यानी displacement कितना हो गया हमारा, एक्स हुआ, और ये displacement है वो पॉजिटिव है displacement, तो फोर्स जो होता है वो किधर चला गया, आ, निगेटिव डायरेक्शन में, और ये कहाँ लाना चाहता है, मीन पोजीशन पर, इस ब्लॉक को मीन पोजीशन पर लाने का ट्राई करता है। अब क्या करें कि एक बार हमने ऑसिलेट करा के इसको खींच कर छोड़ दिया, तो अब जब मीन पोजीशन पर रिटर्न आया तो ड्यू टू इनर्शिया, इनर्शिया के कारण ये जो ब्लॉक है यहाँ पे स्टे ना करके फिर क्या होगा, इस तरफ उसको ब्लॉक को, स्प्रिंग को दबाएगा। तो जब स्प्रिंग को दबाएगा तो फिर जो रेस्टोरिंग फोर्स होगा वो अपोजिट हो जाएगा। यानी जब displacement हमारा यहाँ पे कह लें कि जो displacement है हमारा जब निगेटिव होगा displacement तो फोर्स पॉजिटिव डायरेक्शन में, यानी मीन पोजीशन के डायरेक्शन में, यानी फोर्स, इसलिए तो रेस्टोरिंग फोर्स बोला जाता है इसको, क्योंकि ये फोर्स जो होता है अपने डायरेक्शन को चेंज कर ले रहा है, क्योंकि जैसे displacement जिस अकॉर्डिंग होगा तो ये क्या क्या कि यहाँ पे स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम का जो होता है कि SHM हो रहा है, टू एंड फ्रो मोशन हो रहा है एक मीन पोजीशन के अकॉर्डिंग, मीन पोजीशन के दोनों and to and fro motion हो रहा है। ये SHM का एग्जांपल्स था। अब यहाँ पे भी हम ले सकते हैं इस तरह से, आ, ये हमारा हुआ। अब ये एक्सट्रीम पोजीशन कहलाता है और दोनों तरफ एक्सट्रीम पोजीशन है। अब एक्सट्रीम और ये जो है मीन पोजीशन है, ये हमारा मीन पोजीशन है। अब मीन पोजीशन की क्वालिटी क्या होती है, मीन पोजीशन में फोर्स ऑलवेज जीरो, फोर्स जो होगा वो जीरो होगा। जब फोर्स जीरो है तो displacement भी हमारा जीरो होगा, और displacement जीरो है तो acceleration भी जीरो होगा।
ये लेकिन वेलोसिटी यहाँ पे मैक्सिमम होती है, वेलोसिटी जो होती है वो मैक्सिमम होती है। ये थोड़ा कंट्राडिक्शन लगेगा, लेकिन अभी हम आपको एग्जांपल्स देंगे कि acceleration जीरो हो तो वेलोसिटी मैक्सिमम हो सकती है, हो सकती है, डेफिनेटली हो सकती है। अब यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी, जो वेलोसिटी मैक्सिमम है तो काइनेटिक एनर्जी को मैक्सिमम होना है, और फिर जो होता है पोटेंशियल एनर्जी, जब काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम हो गया तो पोटेंशियल एनर्जी को क्या होना है, जीरो होना ही होना है। अब आते हैं हम लोग एफ मैक्सिमम, यहाँ पे एक्सट्रीम पोजीशन पर, एक्सट्रीम पोजीशन पर एफ जो होता है मैक्सिमम होता है, तो displacement तो हमारा होगा और ये एम्पलीट्यूड कहलाता है, और इसको हम इस तरफ लेंगे तो माइनस, इस तरफ लेंगे तो प्लस, यानी इस तरफ एम्पलीट्यूड कहलाएगा, इसको बोलते हैं मैक्सिमम displacement, ये से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो यहाँ पे प्लस ये है, इस तरफ माइनस ये होगा। आ, displacement हमारा मैक्सिमम होगा, acceleration भी मैक्सिमम होगा, acceleration भी मैक्सिमम होगा, बट वेलोसिटी जीरो होगी। आप देखें कि कहें तो ये दोनों का एग्जांपल्स है। जैसे यहाँ पे हम कोई गेंद रखे हैं, तो यहाँ पे जब गेंद हम रखे हैं तो इसका वेलोसिटी जीरो है, but acceleration due to gravity maximum है, acceleration मैक्सिमम है इस पॉइंट पर। और जैसे ड्रॉप करेंगे, अर्थ से जब टच करेगी तो वेलोसिटी जी, तब उस कंडीशन में acceleration जीरो होगा, वेलोसिटी हमारी मैक्सिमम हो जाएगी। तो ये दो दोनों के एग्जांपल्स थे। आ, यहाँ पे जब वेलोसिटी जीरो है एक्सट्रीम पॉइंट पर तो काइनेटिक एनर्जी भी जीरो होगी और पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होगी। हमने पहले बताया आपको कि अगर कोई वायंसी फोर्स या डिसिपेटिव फोर्स नहीं है तो उस कंडीशन में टोटल मैकेनिकल एनर्जी जो होती है वो कंजर्व होती है, यानी पोटेंशियल एनर्जी काइनेटिक एनर्जी में और काइनेटिक एनर्जी जो होगी वो पोटेंशियल एनर्जी में चेंज होती रहती है। आ, अब यहाँ पे आ, ये कॉन्सेप्ट देखना है हम लोगों को। अब ये एक्सट्रीम पॉइंट था और ये एक्सट्रीम है, ये मीन पोजीशन है। अब ये गेंद है और ये मीन पोजीशन से एक्सट्रीम के तरफ और फिर अगेन रिटर्न हुई, तो ये रिटर्न होगी और ये बार बार इसका, यानी कह लें कि यहाँ से ये गेंद जो होता है यहाँ से यहाँ तक आई, फिर यहाँ से रिटर्न होकर यहाँ पे, फिर आगे बढ़ी और फिर एक्सट्रीम दूसरे साइड में और फिर यहीं पे लौट गई। ये कहलाता है टाइम पीरियड। फिर इसी को रिपीट होता रहेगा, यानी ये मीन पोजीशन है और मीन पोजीशन के दोनों तरफ टू एंड फ्रो मोशन होगा, तो सच टाइप ऑफ मोशन जो होंगे वो हमारे क्या कहलाएँगे, SHM कहलाएँगे। तो ये हमारा SHM है। अब आते हैं हम लोग, अब देखें कि जो एम्पलीट्यूड है, यानी एम्पलीट्यूड, अ, एक्सट्रीम पॉइंट पर जो मैक्सिमम displacement है उसी को बोला जाता है एम्पलीट्यूड। और ये जो है हमारा टाइम पीरियड कहलाता है। तो ये जो है वो टाइम पीरियड है, इसको हम लोग बोलेंगे टाइम पीरियड। तो ये तो हम लोगों ने देख ही लिया टाइम पीरियड क्या है। और टाइम पीरियड जो होता है टू पाई अपॉन ओमेगा, और ओमेगा को कहा जाता है एंगुलर, ओमेगा कहा जाता है एंगुलर, अ, फ्रीक्वेंसी, इसको एंगुलर फ्रीक्वेंसी बोला जाता है। तो ये हमारा एंगुलर फ्रीक्वेंसी था। अब कंडीशन ऑफ SHM, कंडीशन क्या है? पहला कंडीशन है F equal to minus K X, यानी फोर्स, फोर्स है। सेकंड कंडीशन acceleration का होगा, अगर कहीं हमको प्रूव करना है तो हम वही करेंगे। और ये A equal to minus K by M, A equal to minus K by M. अब force equal to mass into acceleration होता है, तो हमने ले लिया मास इंटू acceleration. अब ये एम इंटू ये है, अब ये निकालना है तो A equal to minus K by M into X. अब ये हमको मिल गया कि अब A equal to minus, uh, omega square X where K by M, K by M एक अनदर कांस्टेंट ले लिया हमने, और ये होगा ओमेगा स्क्वायर। तो इसको हमने लिखा omega equal to under root K by M, एक अनदर कांस्टेंट है। और ये इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, जैसे फोर्स हमारा, आ, कंडीशन ऑफ SHM में फोर्स हमारा, आ, प्रोपोर्शनल है displacement के, और acceleration भी है, आ, प्रोपोर्शनल है displacement के। ये अब acceleration को डेरिवेटिव टर्म में लिखा जाता है D two X upon D T square equal to minus omega square X. अब इस ओमेगा स्क्वायर एक्स को, इस ओमेगा स्क्वायर एक्स को हम जब इस तरफ लाते हैं तो इसी टर्म को हम लिख सकते हैं D two X upon D T square plus omega square X equal to zero. This is the differential equation of SHM. SHM का डिफरेंशियल इक्वेशन है। तो तीन शर्त होती है, अगर कोई object to and fro motion करे, टू एंड फ्रो मोशन करे तो फोर्स जो होगा F equal to minus K X, acceleration जो होगा वो होगा A equal to minus omega square X, और थर्ड कंडीशन होगा d two x upon d t square plus omega square x. अगर तीनों में से कोई भी कंडीशन फॉलो होता है तो उस मोशन को बोलेंगे simple harmonic motion, तब हमारा कहलाएगा simple harmonic motion. अब आते हैं हम लोग, ये डिफरेंशियल इक्वेशन ऑफ SHM है। अब आते हैं हम लोग displacement equation of SHM, displacement equation of SHM यानी force versus displacement, acceleration versus displacement and velocity versus displacement, ये ग्राफ हम लोग देखेंगे। अब आप देखें कि फोर्स जो था, फोर्स इक्वेशन क्या है, F equal to minus K X, तो F equal to minus K ये है। अब अगर ये देखें तो कुछ इस तरह का नहीं मिल रहा हमको, दिख रहा y equal to m m x plus c, ये कुछ इसी फॉर्मेट का हमको दिख रहा है, कुछ इसी फॉर्मेट का हमको ये दिख रहा है, ठीक है। तो F equal to माइनस, अगर जब हम ग्राफ बनाएं तो इसमें इंटरसेप्ट, ये जो हम लोगों का स्ट्रेट लाइन का ग्राफ था इंटरसेप्ट नहीं है क्योंकि F equal to minus K x है। तो y equal to m x straight line का इक्वेशन है और उस कंडीशन में जो स्ट्रेट लाइन होती है वो कहाँ से पास होती है, ओरिजिन से पास होती है। यानी इसमें ओरिजिन से हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, बट यहाँ पे F equal to minus K x, तो जो displacement है वो कहाँ से पास होगा, ओरिजिन से पास होगा। तो x जो इसमें displacement from the mean position, तो ये जो है displacement है mean position, y equal to m x plus c का फॉर्म है। अब जब हम ग्राफ खींचेंगे तो हमको कुछ इस नेचर का ग्राफ दिखलाई देगा। आ, y यहाँ पे y equal to m x को जब ग्राफ बनाते हैं तो ये हमको ऐसे मिलता है। जो स्लोप होती है वो पॉजिटिव एक्स एक्सिस से देखा जाता है, तो ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, तो y equal to m x का ये हमको मिलता है ग्राफ। लेकिन यहाँ पे जो दिख रहा है वो निगेटिव है, निगेटिव है, यानी जो एंगल होगा वो निगेटिव होगा। और हमको एंगल कहाँ से मेजर करना है, यहाँ से मेजर करना है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस है। तो ये जो एक्सिस है वो फोर्स एक्सिस होगा, ये जो होगा वो displacement एक्सिस होगा। तो displacement, और यहाँ पे ये जो है वो मैक्सिमम displacement है, और जो फोर्स की मैक्सिमम वैल्यू होगी माइनस के ए होगी और प्लस माइनस के ए, तो ये इस डायरेक्शन में पॉजिटिव और इस तरफ आएंगे तो निगेटिव, तो ये displacement प्लस ए, यहाँ पे displacement माइनस ए, यहाँ पे फोर्स जो हुआ प्लस माइनस के ए, ये होगा। और ये थीटा, इसका अगर स्लोप अगर हम फाइंड करना चाहते हैं तो स्लोप जो मिलेगा tan theta equal to slope of F x graph equal to minus K, क्योंकि इसमें जो y equal to m x है, m तो हमारा स्लोप है, तो ये माइनस के जो होगा वो हमारा इसका स्लोप होगा। और फोर्स इक्वेशन हुआ। अब आते हैं हम लोग लेते हैं F directly proportional to minus x. अब यहाँ पे देखें कि फोर्स इक्वेशन में अब यहाँ से मीन पोजीशन है और ये एक्स displacement है, हमने इस तरफ फोर्स लगाया ये इसको, तो जैसे ही इसको हमने इस तरफ डिस्प्लेस किया तो जो फोर्स होगा वो हम लोगों ने देखा कि always directed towards mean position, यानी मीन पोजीशन जो वो है उसकी ओर जो होता है फोर्स हमेशा होगा। यानी इधर हमने लगाया फोर्स इसको ऑसिलेट कराने के लिए, तो जो रेस्टोरिंग फोर्स होगा वो मीन पोजीशन की ओर होगा और ऑब्जेक्ट को मीन पोजीशन पर लाने का ट्राई करेगा। अगर यही ऑब्जेक्ट को हम इस तरफ लेकर चले तो फोर्स हमारा रिवर्स हो जाएगा। ऑब्जेक्ट को हम इस तरफ लाए हैं, displacement इधर है, तो फोर्स हमारा अपोजिट हो जाएगा, फोर्स इस डायरेक्शन में हो जाएगा, यानी मीन पोजीशन की ओर फोर्स हमेशा लगेगा। अब आते हैं हम लोग सेकंड फोर्स इक्वेशन था, फोर्स इक्वेशन तो देख ही लिया हम लोग। अब ये acceleration इक्वेशन होगा, A equal to F by M, ये यहाँ पे acceleration कर देते हैं, acceleration, acceleration इक्वेशन, तो F equal to minus A equal to F by M, minus K by M equal to, अब के बाई एम को हम मान लेते हैं ओमेगा, तो इसको हम रख देते हैं ओमेगा स्क्वायर, तो ये equal to minus omega square x, तो ये हमारा हो गया omega equal to under root K by angular frequency of SHM, angular frequency इसको कहते हैं। अब लेते हैं हम लोग y equal to m x plus c, यानी देखें कि ये जो acceleration निकला माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स, तो ओमेगा स्क्वायर तो स्लोप होगा। अब यहाँ पे y इक्वल टू अगेन हमको मिला एम एक्स का format, y equal to m x, intercept नहीं है, यानी जो ये भी स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन होगा। और ये आ, यहाँ पे कह दे तो ऐसे हमको ग्राफ मिलेगा। अगेन जो एंगल हमको देखना है, चूंकि निगेटिव है तो इस एक्सिस पर स्ट्रेट लाइन यहाँ पे ऐसे पास होगी, ओरिजिन से तो पास होगी लेकिन ऐसी होगी क्योंकि यहाँ पे निगेटिव होना है स्लोप को। तो स्लोप अब tan थीटा से लेते हैं तो tan थीटा तो सेकंड क्वाड्रेंट में ही निगेटिव होता है, फर्स्ट में होता नहीं है। तो स्लोप, और स्लोप हमेशा हम लोग मेजर करते हैं कहाँ से, पॉजिटिव एक्स एक्सिस से।
तो ये आ, इसका ग्राफ होगा। अब ये कह रहे हैं कि ये मैक्सिमम displacement है, मैक्सिमम displacement यानी ओरिजिन यहाँ पे लिए, अब ऑब्जेक्ट को हम इस तरफ ले चल रहे हैं तो यहाँ पे आया तो मैक्सिमम displacement प्लस ए, और यहाँ पे आया तो मैक्सिमम displacement इस तरफ होगा माइनस ए, और जो मैक्सिमम acceleration होगा वो कितना हो सकता है, plus minus omega square ये। तो ये प्लस माइनस ओमेगा स्क्वायर ये जो होगा यहाँ पे आ, इसकी मैक्सिमम वैल्यू होगी acceleration की प्लस माइनस ओमेगा स्क्वायर ये ये हमारा हुआ। अब यहाँ से हम आ, एक आ, वो देखते हैं, इसको आ, पाथ के रूप में स्लोप देखते हैं, tan theta slope of A x graph का माइनस ओमेगा स्क्वायर। अब ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है माइनस, यानी acceleration भी हमेशा always towards mean position, mean position की ओर होता है, यानी जिधर फोर्स का डायरेक्शन होगा उधर ही तो acceleration का डायरेक्शन होगा। तो जैसे हमारा जिस डायरेक्शन में रेस्टोरिंग फोर्स होगा उसी डायरेक्शन में acceleration भी होगा। तो यहाँ पे जैसे देखें कि इस तरफ हमने displacement इधर किया पॉजिटिव एक्सिस के तरफ, पॉजिटिव एक्स एक्सिस के तरफ, तो जो हमारा acceleration होगा, क्योंकि फोर्स तो हमारा रेस्टोरिंग फोर्स इस डायरेक्शन में होगा तो acceleration भी इसी डायरेक्शन में होगा। जब हम यही displacement निगेटिव एक्स एक्सिस के तरफ ले चलते हैं, जब निगेटिव एक्स की एक्स एक्सिस के तरफ displacement होता है तो acceleration फोर्स हमारा रिवर्स हो गया, तो फोर्स के डायरेक्शन में ही acceleration को लगना है, तो फिर acceleration भी हमारा टुवर्ड्स मीन पोजीशन, यानी जिधर फोर्स रेस्टोरिंग फोर्स उसी डायरेक्शन में acceleration भी होगा। अब वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट लेते हैं, वेलोसिटी इक्वेशन क्या है, और तब इसका हम लोग ग्राफ देख लेते हैं। तो एक्चुअल में F equal to minus K X, ये तो रेस्टोरिंग फोर्स है और इस वाले टॉपिक में हम लोगों ने देख लिया। अब यहाँ से आते हैं हम लोग A equal to F by M minus K by M X, acceleration हम लोगों ने देख लिया, A equal to minus K by M X. अब क्या करते हैं कि acceleration को डेरिवेटिव के टर्म में change change of velocity, change of velocity, rate of change of velocity कहते हैं। तो dv upon d t acceleration derivative के टर्म में लिखा जाता है dv upon d t। अब dv upon d t है, अब इसको हमको displacement के टर्म में करना है, तो dv upon d t में हम क्या करते हैं, dx को मल्टीप्लाई कर लेते हैं और dx को डिवाइड कर देते हैं। अब इस dx को और इस dt को एक साथ हम ले लेते हैं और इस dv और dx को एक साथ कर देते हैं, तो देन हमको जो मिलेगा dv upon d t into d x upon d x equal to minus K by M x.
अब इसको हम ऐसे लिख सकते हैं d x upon d t, d v upon d t, और रीअरेंज किया माइनस के बाई एम। अब ये तो d x upon d t क्या होता है, वेलोसिटी होता है, और इसको हम ऐसे रहने देते हैं। तो v into d v upon d x equal to minus और के बाई एम, तो देख ही लिए कि ओमेगा स्क्वायर होता है। आ, अब हमने सपोज कर लिया तो v d v equal to minus omega square x d x होगा। अब क्या करते हैं, v d v, अब इसको इंटीग्रेट करते हैं। अब इंटीग्रेट करेंगे तो पहले हम लेंगे लिमिट, और लिमिट कहाँ से लेते हैं तो यहाँ पे आए कि यहाँ से सपोज कर लेते हैं कि x डिस्टेंस इस जगह पर, तो पहली चीज तो यहाँ पे कि जब मैक्सिमम displacement है यानी ए पर है, तो ए पर है तो यहाँ अगर displacement, यहाँ पे displacement का हमको लिमिट लेना है, तो अगर displacement ए है ये, तो वेलोसिटी तो ऑब्वियसली यहाँ पे जीरो है, इस जगह पर वेलोसिटी तो जीरो होगी एक्सट्रीम पॉइंट पर। अब कोई एक्सट्रीम पॉइंट ना लेकर, मीन पोजीशन ना लेकर हम कोई रैंडम पॉइंट लेते हैं और यहाँ पे मान लेते हैं कि वेलोसिटी भी है, तो इस जगह पर वेलोसिटी भी है और तो displacement हमारा कितना है x, तो यहाँ पे x और यहाँ पे वेलोसिटी भी, तो ये हमारा लिमिट होगा। अब इसको हम इस तरह से लेंगे zero to b v d v minus omega square a to x x d x. अब जो इंटीग्रेशन का फॉर्मूला है x power n d x equal to x power n plus one upon n plus one, यानी v का पावर वन x का पावर वन, यानी यहाँ से कहें कि x का अगर डिफरेंस इंटीग्रेशन करें तो पावर वन है तो x power one plus one upon one plus one, तो x power two upon two ये हुआ। Similarly v square upon two, तो दोनों तरफ हमको रिजल्ट ये होगा v square upon two zero to v minus omega square x square upon two a to x. अब रूल अकॉर्डिंग टू रूल अगर ये हमारा है आ, क्या कहते हैं इंटीग्रेशन में ए टू बी, तो बी को अपर लिमिट ए को लोअर लिमिट, तो इसको रखा जाता है पहले x की जगह पर अपर लिमिट, फिर देन माइनस करके लोअर लिमिट। तो हम v की जगह पर v रखें तो वही फिर लोअर लिमिट जीरो है तो जीरो रख देंगे, तो v square minus zero upon two equal to minus omega square x square minus a square upon two. अब यहाँ से टू से टू को मार देते हैं।
आ, चलो मार ही देते हैं। तो अब तो ये आ, मार दिए हम लोग ने, अब ऊपर मिला हमको वी स्क्वायर इक्वल टू, और ये माइनस को हम रीअरेंज कर लेते हैं, तो माइनस को इसमें करें तो ये माइनस ये प्लस, तो ये स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर, यानी v square equal to v equal to plus minus omega under root a square minus x square. अब यहाँ पे थोड़ा सा वेलोसिटी की आ, दो वैल्यू आ रही है, तो यहाँ पे कंसेप्ट को हम लोग देख ले कहाँ पे हम लोग लिए थे, इस जगह पर, यानी इधर जा रहा है तो वेलोसिटी हमारा पॉजिटिव होगा, और जब ये रिटर्न बैक करेगा यानी ये इस तरफ आएगा तो उस कंडीशन में वेलोसिटी जो होगी वो निगेटिव होगी, इसलिए प्लस माइनस आया है वेलोसिटी की वैल्यू। अब इसी को हम फिर अगेन ये वाला टर्म ले लेते हैं, ये वाले को यहाँ पे इस जगह पर ले लेते हैं, v square equal to omega square, omega को इसमें मल्टीप्लाई कर लिए एक्स में। अब ये वाला टर्म हम इस तरफ लाते हैं, इस तरफ लाए तो ये टर्म हम जब इस तरफ तो v square omega square x square equal to omega square a square. अब ओमेगा स्क्वायर ए स्क्वायर को हम बोथ साइड डिवाइड कर देते हैं, तो बोथ साइड जब डिवाइड करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, v square upon omega square a square plus x square, ऊपर ओमेगा स्क्वायर था तो ओमेगा स्क्वायर नीचे वाला कैंसिल हुआ, और यहाँ पे ओमेगा स्क्वायर ए स्क्वायर है तो ये ओमेगा स्क्वायर ए स्क्वायर नीचे भी हमको ओमेगा स्क्वायर और ए स्क्वायर, तो ये कैंसिल हुआ, वन मिल गया। ये हुआ वेलोसिटी इक्वेशन। एक्चुअल में ये रिप्रेजेंट कर रहा है जी, ये याद आए एक ही स्टैंडर्ड इक्वेशन होता है, इक्वेशन ऑफ इलिप्स। हाँ जी हाँ, ये इक्वेशन ऑफ इलिप्स होता है। तो this is the equation of ellipse. और इलिप्स के दो फॉर्मेट होते थे, एक पहला फॉर्मेट ये है एक्स एक्सिस वाई एक्सिस। अब इस फॉर्मेट में a is greater than b, यानी ये बड़ा है b से, तो जो मेजर एक्सिस होती है वो एक्स एक्सिस पर होती है और माइनर एक्सिस जो होती है वाई एक्सिस पर होती है। दूसरा फॉर्मेट तो सेम है, अब इस कंडीशन में a is less than b, a जो होता है हमारा लेस देन होता है b के, तो इस फॉर्मेट में आ, जो मेजर एक्सिस होती है वो वाई एक्सिस पर होती है और माइनर एक्सिस जो होती है वो एक्स एक्सिस पर होती है। अब इसी फॉर्मेट को हम लोग देखेंगे और आ, यहाँ पे आ, अंडे की आकृति का है आ, ये एलिप्स। तो आइए इसके तीन सिचुएशन होते हैं, तीन सिचुएशन को स्टडी करते हैं। पहला सिचुएशन भी स्क्वायर अपॉन, ये तो हम लोग का निकल चुका है स्टैंडर्ड। अब पहली चीज हम ले लेते हैं कि फॉर ओमेगा इक्वल टू वन, अगर ओमेगा वन हो तो उस कंडीशन में v square upon a square plus x square upon a square equal to one. अब ए स्क्वायर यहाँ पे, ए स्क्वायर यहाँ पे, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं v square x square equal to कितना, ये ले लेते हैं V square x square equal to A square. और याद होगा x square plus y square equal to A square, equation of circle, यानी तब जब ओमेगा की वैल्यू यानी एंगुलर फ्रीक्वेंसी SHM की वन हो तो जो वेलोसिटी वाला होगा वो टर्म वो किसको रिप्रेजेंट करेगा, एक सर्किल को रिप्रेजेंट करेगा। तो ये होगा हमारा this is the equation of circle और ये सर्किल बनेगा आपका, ठीक है। यानी वाई एक्सिस जो होगी वो वेलोसिटी एक्सिस होगी, एक्स एक्सिस हमारा एक्स होगा। और फॉर अब दूसरा देखिए ओमेगा की वैल्यू वन हो, यानी अभी हमने आपको बताया कि x square upon A square plus y square upon B square equal to one, ellipse है ये, अगर ग्रेटर है बी से तो मेजर एक्सिस जो होती है वो किस पर होती है, एक्स एक्सिस पर होती है। तो v square upon omega square A square plus x square upon A square. अब यहाँ पे ओमेगा जो होता है वन से अधिक है, यानी ये वाई एक्सिस पर जो होगा वो मेजर एक्सिस और एक्स एक्सिस पर जो होगा वो माइनर एक्सिस होगा। तो ये this is equation of ellipse, ellipse का इक्वेशन है और मेजर एक्सिस जो होगी वो वेलोसिटी एक्सिस होगी और माइनर एक्सिस जो होगा वो एक्स एक्सिस होगा। मैक्सिमम जो वेलोसिटी होगी वो कितनी होगी, यहाँ पे मैक्सिमम वेलोसिटी यहाँ से हम बता देते हैं आपको, वी स्क्वायर इक्वल टू ये जो हम लोग को मिला था omega under root A square minus x square. अब मैक्सिमम कहाँ पे मिलेगा, मैक्सिमम वेलोसिटी जो होती है वो जब एक्स हमारा जीरो हो, यानी एक्स जीरो होगा मीन पोजीशन पर, तो वेलोसिटी जो होगी omega under root A square यानी प्लस माइनस ए ओमेगा ये होगा। यानी यहाँ पे और यहाँ पे वेलोसिटी जो होगी मैक्सिमम होगी और ये मैक्सिमम एम्पलीट्यूड है, ये होगा हमारा। अगर ओमेगा की वैल्यू लेस देन वन हो, लेस देन वन, तो लेस देन वन हो तो फिर x square upon A square plus y square upon B square, यानी ए अगर बड़ा है बी से तो मेजर एक्सिस हमारी कौन सी हो जाती है, एक्स एक्सिस हो जाती है। तो अब जो मेजर एक्सिस जो मिलेगा वो हमको मिलेगा एक्स एक्सिस पर, क्योंकि लेस देन वन, यानी ये वेलोसिटी एक्सिस यानी वाई जो है वो छोटा हो रहा है और ये वाला बड़ा हो जा रहा है। तो अब ये जो मिला हमको वो मिलेगा, this is the equation of ellipse तो है ही है। अब ये हो again maximum velocity plus minus A भी होगा, मैक्सिमम एम्पलीट्यूड ए प्लस माइनस। ये हमारे आ, था कॉन्सेप्ट। नेक्स्ट सेशन में हम लेकर आएंगे SHM का इक्वेशन कैसे बनता है, फिर उस पर कुछ आ, बेहतर न्यूमेरिकल जो आपके जेई या नीट लेवल के हो सकते हैं। थैंक यू स्टूडेंट। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें, अपने दोस्तों को भी आ, शेयर करें। धन्यवाद।